Hello dosto, तो आपका एक और नए video में स्वागत है दोस्तों। आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपने photo par shayri kaise likhe. दोस्तों, आपने कभी ना कभी सोशल मीडिया पर जैसे इंस्टा, फेसबुक, व्हाट्सएप पर ज़रूर देखे होंगे कि लोग अपने photo par shayri लिखकर अपलोड करते हैं, जो देखने में काफ़ी अच्छा और प्रोफेशनल लगता है। तब आपके दिमाग में यह बात ज़रूर आती होगी कि हम कैसे photo par shayri लिख सकते हैं या फिर कैसे shayri wala photo बना सकते हैं। तो आप भी खुद के photo का shayri wala photo बनाना चाहते हैं तो इस video को लास्ट तक जरूर देखें। तो वीडियो शुरू करने से पहले अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो और बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर लो, क्योंकि यूट्यूब की हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, shayri wala photo बनाने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। उस एप्लीकेशन का नाम है PNG status editor. दोस्तों, ये ऐप आपको प्ले स्टोर भी मिल जाएगा। तो इसके अलावा मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में भी डाली है, तो आप उधर से भी डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों चलिए फटाफट से ये इस ऐप को ओपन कर लेते हैं। दोस्तों देख सकते हो तुम, इधर आपको लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेनी है, जैसे कि मेरे को इंग्लिश लैंग्वेज चाहिए। तो दोस्तों लैंग्वेज सिलेक्ट करने के बाद आपको साइन इन कर लेना है, गूगल विथ साइन इन कर लेना है। दोस्तों आपको अकाउंट जो है इसका इधर डाल लेना है। दोस्तों उसके बाद आपको जो है मेल या फीमेल हो आप उसको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं मेल को सिलेक्ट कर लेता हूँ। बर्थ डेट आपको सिलेक्ट कर लेने हैं, जो भी है आपकी बर्थ डेट सिलेक्ट कर लेनी है और इधर सबमिट कर लेना है। दोस्तों देख सकते हो सबमिट करने के बाद इधर आपको ऐसा इंटर पर जाएगा। दोस्तों देख सकते हो इधर कैटेगरी का ऑप्शन है, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको इधर ढेर सारी कैटेगरियाँ मिल जाएंगी। तो आपको कौन सी भी एक कैटेगरी चूज़ कर लेनी, जैसे कि मेरे को एटीट्यूड वाली कैटेगरी चाहिए तो उस पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। दोस्तों उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों देख सकते हो स्वाइप अप कर लेना है आपको, अलग-अलग तरीके की कैटेगरी आपको इधर मिल जाएंगी। जैसे कि मेरे को इस कैटेगरी पर जो है फ़ोटो अपना शायरी वाला बनाना है तो इधर आपको टैप कर लेना है। टैप करने के बाद दोस्तों देख सकते हो इधर आपको सिलेक्ट बैकग्राउंड का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक कर लेना है। पर क्लिक करने के बाद दोस्तों गैलरी का ऑप्शन है, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। गैलरी के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों इधर आपको जो है फ़ोटो चूज़ कर लेना है। फ़ोटो चूज़ करने के बाद इधर से आप परफेक्टली क्रॉप करके ऐसा रख सकते हो और इधर आपको डन के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। डन के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों देख सकते हो ये जो है हमारा बन चुका है shayri wala photo. तो आपको ये गैलरी में सेव कैसे कर लेना है, दोस्तों देख सकते हो इधर राइट साइड में आपको सेव का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों दोस्तों एक ऐड आ जाएगी, उस पर आपको क्लोज कर लेना है। क्लोज करने के बाद आपको सीधा जाना है गैलरी में। दोस्तों देख सकते हो हमारा shayri wala photo जो है बन चुका है। तो आप भी इसी वीडियो के दौरान सीख गए होंगे कि अपने खुद के photo का shayri photo kaise banaye. तो आपको ये वीडियो पसंद आए होगी तो please like share and subscribe करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में।